तो फ्रेंड्स यह अभी नास्ता करने आया हूँ और गाड़ी अपनी वेरना गोवा में है तो चल के देखते हैं कहां के लोड़ हो हाई एवरीवन विल्कम बाइक टू माई चैनल तो फ्रेंड्स मैं अभी गोवा में खड़ा हूँ यहाँ पे पुंडाई के पास तो अभी मेरे को आडर मिला है लोडिंग के लिए तो यहाँ से जा रहा हूँ 28 किलो मीटर है वेरना इंडिस्टियल एरिया तो वाट्सन फर्मा कमपनी है एक मेडिसिन की उसी में जा रहा हूँ तो वहाँ पे कल गाड़ी लोड होगा तो चलते हैं अभी यहाँ से निकलते है पेट्रोल पम्पे खाड़ाता है यह पम्प है तो फ्रेंड्स से फाइनली मैं निकला हूँ वेरना के लिए भी और चलते हैं आपको आगे दिखाते हैं वेरना इंडिस्टियल एरिया गोवा तो वहीं से लोड होगा गाड़ी अपना तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं अभी मैं पॉंडाई पार्क किया हूँ और वेरना यहां से अभी 15-16 किलो मीटर है तो चलते हैं कमपनी पहुंच के आपको दिखाते हैं आगे तो फ्रेंड्स फाइनली कमपनी में पहुंच पिका हूँ और वाक्षण फर्मा कमपनी है लोड होगा सुबह गाड़ी अंदर होगा तभी लोड होगा आप लोग देख सकते हूं तो वेरना इंडिस्टियल एरिया में पढ़ता है और पूरा यहां पर पूरा वैक्सिन का क तो चलते हैं अभी सोएंगे सुबह उठके देखते हैं क्या होता कहां का लोडिंग है तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं अभी में कमपनी में खड़ा था मैं नाइट में और वहां से इंट्री करा के अभी जा रहा हूँ वेर हाउस से गाड़ी अपना लोड होगा चलते हैं तो फ्रेंड्स फैनली आ गया हूँ वेर हाउस में लोडिंग के लिए वाट्सन कंपनी का गोडाउन है यहां पर यहां पर आया हूं लोड करने इस कंपनी में कुल गारी वास होना चाहिए अंदर वाला लाइक तूरा ओके होना चाहिए ड्राइबर के पास हूं जेक आओ गया है। और देखते हैं नाइक में लोड होगा नहीं अभी चलते हैं आस्ता करने अपको आगे काैनू तो फ्रेंड्स फैनली वेयर अऊस से आया था नस्ता करने गाड़ी खड़ा करके और नस्ता करने बात चलके देखता हूँ कहां के देख सकते हैं फैनिली अवी जा रहा हूं वेरहास में गारी ख़रा करता हूं देखते हैं कहां के लिए लोड हो रहा है यह राइट में दिख्राई वेर हाूस है इसी में गारी लोड होगा गारी साइड में वाहर ख़डा कर देखता हूं तो फ्रेंड्स फाइनली अभी खाड़ा हूँ कमपनी में और नाइट में लोड होगा गाड़ी तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग यहें पर एंड करता हूँ मिलता हूँ इस ब्लॉग में तब तक के लिए बाइबाइ